नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल Indian murgi palan पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल भी पढ़ा। हाँ दोस्तों, मेरे कितने नौजवान बेरोजगार युवा युवती दिव्यांग विकलांग व्यक्ति और वयस्क आबादी के जो सदस्य है वह क्या कर रहे हैं दोस्तों कि मुर्गी पालन के व्यवसाय का तो चुनाव कर चुके हैं, लेकिन दोस्तों अगल बगल में ढूंढ रहे हैं कि कहां पर मुर्गी मिलती है। लेकिन दोस्तों मुर्गी अगर खरीद रहे होगे, आप नए हो पुराने हो, लेकिन दोस्तों मुर्गी देसी हो या कौन सी भी हो, अगर आप मुर्गी खरीद रहे हो तो यह वीडियो जरूर देखिए। मुर्गी खरीदने से पहले मौसम की जानकारी रखना बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि थोड़ी भी गलती हो गई तो दोस्तों आपका पूरा फार्म वहां पर डिस्ट्रॉय हो सकता है। इसीलिए दोस्तों मुर्गी खरीदते हुए कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए और खास करके बदलने वाले मौसम में मुर्गी कब, कैसे और कितनी खरीदनी चाहिए, इसके बारे में सटीक जानकारी देने वाला आज का यह वीडियो देख लीजिए। वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए, पसंद तो आ ही जाएगा, इसलिए इसे एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए, मुर्गी पालक भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाइयों से और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के आप दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब हम मुर्गियों की खरीद कर रहे हैं दोस्तों, तो मुर्गी देसी हो या कौन सी भी हो, जो मुर्गी होती है दोस्तों वो सेंसिटिव बर्ड होती है। इनको यहाँ पर जो है दोस्तों जो वातावरण बदलता है उसमें वह सह नहीं पाती है। ऐसे में फिर दोस्तों मुर्गियों का चुनाव करना गलत बात नहीं है, लेकिन गलत समय पर मुर्गियों का चुनाव करना यह गलत बात है। कैसे आपको समझाता हूं दोस्तों। देखिए 15 जनवरी के बाद पूरे देश में दोस्तों वहां पर सर्दियों का मौसम जो है आहिस्ता आहिस्ता जाता है और गर्मियों का मौसम शुरू होने लगता है। इस प्रोसेस को तकरीबन 30 दिनों का समय लगता है। इसीलिए दोस्तों 15 जनवरी से लेकर 15 फरवरी के दरमियान जो 30 दिन कहे जाते हैं वह मौसम के बदलने के पूरे दोस्तों वहां पर जो है चश्मदीद होते हैं। ऐसे में दोस्तों 20 जनवरी से लेकर 10 फरवरी के जो 20 दिन है दोस्तों वो सबसे ज्यादा घातक होते हैं। ऐसे में दोस्तों मुर्गी हो या दूसरा कोई भी पंछी या बर्ड हो दोस्तों, इन पर बहुत ज्यादा इन्फेक्शन आने की संभावना होती है। और जो मौसम बदलता है दोस्तों, तो इस मौसम बदलते हुए दोस्तों इन सभी पंछियों पर बहुत बुरा असर होने की संभावना भी होती है।
ऐसे में खासकर बात करें तो आपने देखा होगा दोस्तों कि 15 जनवरी के बाद जैसे हम हफ्ता दो हफ्ते आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों आपको वहाँ पर मुर्गियों में वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो इन्फेक्शन दिखाई देता है, इन्फेक्शन वायरल होता है और मुर्गियों की बीट दोस्तों आपको वहाँ पर हरी दिखाई देना शुरू होता है। और जो मुर्गी की मुर्गी मुर्गे का कलगी होता है ऊपर का भाग दोस्तों, तो वह क्या होता है, वो काला गिरने लगता है। ऐसे में दोस्तों वो जो मुर्गी या मुर्गा हो तो आहिस्ता आहिस्ता उस बीमारी के चपेट में आ जाता है और दो से लेकर तीन दिन के भीतर उसकी जान चली जाती है। यह दोस्तों रानीखेत का सबसे बड़ा उदाहरण कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों रानीखेत एक ऐसी बीमारी है जिसे वायरल इन्फेक्शन कहा जाता है और यह बीमारी ज़्यादातर बदलते हुए मौसम में सबसे ज़्यादा परेशान करती है और उसमें भी दोस्तों सर्दियों से गर्मियों के मौसम में जब हम प्रवेश करते हैं तो इसका असर सबसे ज़्यादा होता है। यह बीमारी होने के बाद तो हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, लेकिन बीमारी आने से पहले बहुत कुछ कर सकते हो, जिसके कारणवश ये बीमारी आने से पहले हम 90 से लेकर पचानवे प्रतिशत रोक सकते हैं। लेकिन कैसे? तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि हमें are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन लगवाना होता है। दोस्तों अगर आपके गांव देहात में या तहसील ज़िले में मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। एक बार are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन साल भर में तीन बार दोस्तों, यानी कि बदलते हुए मौसम में आप जनवरी माह में लगा सकते हो, साथ ही में दोस्तों आप मई माह के आखिर में लगा सकते हो और सितंबर माह के आखिर में लगा सकते हो, जिससे आने वाले बदलने वाले मौसम में मुर्गियों को कोई भी दिक्कत का सामना वहां पर करना नहीं पड़ता है। उसके साथ और एक बात बतलाता हूं दोस्तों कि फिर ऐसे में आपको मुर्गी की खरीद करते हुए सबसे महत्वपूर्ण कौन सी बात ध्यान में रखती रखनी पड़ती है कि जब आप मुर्गी बाहर से लाते हो तो दोस्तों वह मुर्गी, एक तो मुझे मालूम है कि पचानवे प्रतिशत भारतवर्ष में दोस्तों देसी मुर्गी पर टीकाकरण नहीं होता है। आपने जो मुर्गी या मुर्गा लाया है क्या उस पर टीकाकरण है? सौ प्रतिशत नहीं है। तो दोस्तों आपको एक तो ये यहाँ पर 20 जनवरी से लेकर 10 फरवरी के भीतर आपको मुर्गी और मुर्गा खरीदना ही नहीं है। कोई कितना भी सस्ता दे या आपको मुफ्त के भाव पर दे दे तो भी हमें खरीदना नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपके घर पर अगर पाँच पचास मुर्गियां हो और आप बाहर से बिना टीकाकरण वाली मुर्गी और मुर्गा लाएंगे तो उनकी इन्फेक्शन की वजह से आपकी पूरी घर की बैच भी वहां पर खत्म हो सकती है। फिर ऐसे में करे क्या, तो बहुत आसान बात बतलाता हूं दोस्तों। आपको करना क्या है दोस्तों कि ऐसे में एक तो अगर आपको मुर्गी खरीदनी है तो 10 फरवरी वहां पर खत्म होने की राह देखिए, सबसे अच्छा सोल्यूशन। दूसरी बात दोस्तों, अगर आपको अभी खरीदना है तो दोस्तों 20 जनवरी से पहले खरीदने के लिए आप एक काम कीजिए, पहले आपने आसपास के जो मेडिकल है वहां पर चेक कर लीजिए कि वहां पर हमें are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन नहीं तो लासोटा क्या मिल पाएगा। अगर मिलता है तो दोस्तों आप एक ही जगह से 10-15 मुर्गियां दो तीन मुर्गे लाइए। आप दो तीन जगह से कृपया मुर्गी और मुर्गों की खरीद मत कीजिए।
चलो आपने ला लिया दोस्तों, तो उसके बाद आपको क्या करना है कि उनको लाने के बाद तुरंत are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन देना है और उसके बाद लीवर टॉनिक देना है, नहीं तो लासोटा का डोज पिलवाना है और उसके बाद दोस्तों आपको लीवर टॉनिक देना है। एक एक बार यह गतिविधियां कर लिया तो दोस्तों कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसके बाद इनके माध्यम से मिलने वाले अंडों को लेकर इंक्यूबेटर के माध्यम से अगर आप चूजे प्राप्त करने की कोशिश करोगे तो बहुत सफल होंगे। लेकिन आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूँ कि कृपया आप 20 जनवरी के बाद 10 भ-, 10 फरवरी तक कृपया एक भी मुर्गी और मुर्गा मत खरीदे, क्योंकि बदलने वाला वातावरण मुर्गियों को वहां पर असहज महसूस करता है। उसके साथ अगर उसकी जगह बदल दी जाए तो दोस्तों वह मुर्गी 100% बीमार गिरने की संभावना होती है। और are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन एक बार बड़ी मुर्गियों को लगा दिया तो कम से कम दोस्तों उनके 90% बीमारियों को आने से पहले ही हम रोक सकेंगे। इसलिए दोस्तों आपको हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आपके पास जो मुर्गी और मुर्गा होगा कृपया are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन आज के आज ही लगवा दीजिए। नहीं मिला तो लासोटा का इस्तेमाल कीजिए, ताकि दोस्तों आपके फार्म पर बीमारी आने से पहले हम रोक सकेंगे। और ये छोटी-छोटी बातें हो-, होती है दोस्तों। और आपको हफ्ते वाले बाजार से भी मुर्गी और मुर्गे खरीदने नहीं। मुझे तो इतना भी कहना है कि दोस्तों जब तक 10 फरवरी खत्म नहीं होती तब तक आप कृपया मुर्गी और मुर्गों को खरीदिए मत। हाँ, आपके साइड में अगर कोई अंडे देसी मुर्गी और मुर्गे के मिलते हैं तो दोस्तों आप इंक्यूबेटर लेके इन अंडों को उसमें डालकर चूजे प्राप्त कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर अंडों की गारंटी हो तो। तो ये छोटी-छोटी समस्या है दोस्तों, ये छोटी-छोटी समस्या दूर करने के लिए मैंने दोस्तों मेगा मिशन 500 का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, जिसके तहत मैं भारतवर्ष से 500 व्यक्तियों का चुनाव करूंगा। इनको मैं खुद ही गाइडेंस दूंगा। आप इसे ट्रेनिंग समझ लीजिए या समय-समय पर बातचीत करने का एक वहां पर जरिया समझ लीजिए। मुझे आपका फीड का खर्चा 50% कम करना है। साथ ही में दोस्तों आपको मार्केटिंग में सहायता करनी है, आपको बीमारी आने से पहले सचेत करना है, बीमारी आने के बाद उचित सोल्यूशन देना है, समय-समय पर चूजों का और मुर्गियों का टीकाकरण करना है। इतने के लिए दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है। गांव देहात में कभी-कभी डॉक्टर नहीं मिल पाता है, इसलिए दोस्तों मैं ही आपका डॉक्टर, मैं ही आपका खर्चा कम करने वाला, मैं ही आपको इंक्यूबेटर के माध्यम से चूजा प्राप्त करके देने वाला, मैं ही आपको आगे चल के मार्केटिंग में सपोर्ट करने वाली। ये सभी बातें इकट्ठा हो जाएंगे और आपके आने वाली हर समस्या का सोल्यूशन दोपहर 3 से लेकर रात के 8 बजे तक मैं आपके जैसे कॉल आएंगे वैसे दूंगा। लेकिन दोस्तों होता क्या है कि अपना जो, अ, INDIAN MURGI PALAN चैनल है बहुत बड़ा चैनल बन चुका है, इसलिए दोस्तों कॉल बहुत ज़्यादा आते तो हर एक का कॉल तो मैं नहीं ले पाता हूँ। इसलिए मैंने मिशन 500 का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, जिसके तहत सिर्फ 500 रुपये के मासिक शुल्क पर दोस्तों 500 जनों का चुनाव किया जाएगा और इन व्यक्तियों को मैं खुद गाइडेंस करूंगा। इनकी फार्म की पूरी जिम्मेवारी मेरी रहेगी। दोस्तों अगर आपको भी इसमें शामिल होना है तो तुरंत संपर्क कीजिए 84 21 82 62 62। अधिक जानकारी लेने के बाद मुझसे आप जुड़ सकते हो, किसी पर भी कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। लेकिन बड़ा फार्म बनाना है तो शुरुआत छोटे से करनी पड़ती है और शुरुआत छोटे से होते हुए सही मार्गदर्शन के माध्यम से हो जाए तो दोस्तों वह फार्म 100% सफल होकर ही रहता है।
अगर आपकी इच्छा और चाह हो दोस्तों और आपको यहाँ पर लाखों का मुनाफा कमाना है तो दोस्तों आपको जुड़ना हो मेरे साथ तो नंबर नोट कर लीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। रहा होगा सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए और इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों आपसे फिर एक बार गुजारिश है, आप कृपया 20 जनवरी के बाद मुर्गियां मत खरीदिए और जो मुर्गियां अभी आप खरीद कर लाए सभी को एक तो आर्टोबिस्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन नहीं तो लासोटा का डोज दिलवा दीजिए ताकि आपका हो सके फ़ायदा। तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो, कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल Indian murgi palan पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।